रादे रादे सभी को आज की वीडियो में हम जानेंगे कि अक्षत रितिया पर लड्डू को पाल का हमें स्रेंगार कैसी करना है यानि चंदन के बस्तर हमें लड्डू को पाल को कैसे पहनाने है अक्षत रितिया से स्टार्ट हो जाती है बहुत अधिक गर्मी तो लड्डू क पाल को चंदन सेवा 21 दिन की 5 दिन की 7 दिन की या फिर अक्षे तृतिया वाली दिन आप दे सकते हैं लेड़ू को पाल को अगर आप पूरे वोड़ी पर यानि पूरे सरीर पर चंदन सेवा ना दे पाएं तो आप चरणों पर चंदन सेवा जरूर दीजिएगा और और सुनने के लिए मिलेगी तो चलिए वीडियो हम स्टार्ट करते हैं देरी ना करते हैं अक्षेत रतिया की आप सभी लोगों को बहुत बहुत सुपकामना है अक्षेत रतिया 10 मई दिन सुपक्रुबार को है 2024 में और जिस प्रकार आप हर रोज अपने लड़ू पाल को प्यारे को जगाते हो उसी प्रकार हम अपने ठाकुर जी को जगा लेंगे दूद का भोग अत्वा जल पिलाएंगे और उसके बाद में हम लड़ू गोपाल को इस नान करानी की तियारी करेंगे और अक्षेत रतिया है तो बाके विहारी मंदिर में यानि बाके विहारी जी के ब्रिंदावन में सिर्फ चरन दरसन ही होते हैं साल में एक बार ही चरन दरसन होते हैं व चंदन सेवा हमें किस प्रकार देनी है चंदन सेवा की अक्षे तरतिया वाले दिन बहुत बहुत महिमा होती है जिन लोगों के पास समय नहीं है उन लोगों को भी मैं बताऊंगी कि वो चंदन सेवा किस प्रकार दे सकते हैं क्योंकि बहुत सारे लोगों को इतना समय नहीं हो तो लड़ोगोपाल को पंचाम्रत इसनान कराया जाता है समय के कारण से मैं इसी प्रकार से लड़ोपाल को पंचाम्रत इसनान कराती हूं एक ग्लास ले लीजेगा आप उसमें कच्चा दूद, दही, सककर, चीनी और सहद मिला करके और इसमें आज की दिन आप थोड़ा सा गंगा जल और गुलाब जल जरूर डालिएगा जो आपने देखा था मैंने एक सीसी में गंगा जल और गुलाब जल दोनों ही चीजे मिला करके रख ली हैं जिससे मैं पूजा में अपना जल्दी सब पुछ कर सकूँ और लड्डू को पाल को अधिक सेवा दे सकूँ अधिक समय दे सकूँ और मैंने पंचामृत इसनान इस प्रकार से लड़ोगोपाल को कराया उसके बाद में हम साधा जल से लड़ोगोपाल को इसनान कराएंगे देखिए जो लोग पंचामृत इसनान नहीं करा सकते हैं नहीं करा पाएंगे उनके लिए आप चाहें तो जल में, साधा जल में आप थोड़ा सा गंगा जल और गुलाब जल मिला के लड़ुगोपाल को इसनान करा सकते हैं अगर गुलाब जल भी नहीं है आप तो गुलाब की पतियां हैं वो डाल करके लड़ुगोपाल को इसनान करा लीजिएगा लेकिन गंगा जल आप थोड़ा सा जरूर डालिएगा और जो पंचामरत से इसनान कराया है हमने ठाकुर जी को ये पंचामरत घर में सभी सदस्यों को आप प्रशाद की रूप में थोड़ा थोड़ा दे सकते हैं और इस प्रकार से हम अपने लड्डु गोपाल को अगर आप पूरे सरीर पर लड्डु गोपाल के चंदन के वस्तर पहना रहे हैं तो आपको सिर्फ नेपी पहनानी है यानि लड्डु गोपाल को सिर्फ लंगोट पहनानी है और मैंने यहाँ पर इस तरह के दो चंदन ले लिए हैं लाइट कलर है एक डार कलर है और एक औरेंज कलर है तो जो भी आपको ठीक लगता है और जिन लोगों के पास चंदन नहीं है वो चंदन सेवा देना चाहते हैं तो देखिए सूखी लकड़ी अगर आपके घर में पड़ी हुई है तुलसी की तो आप उसको मिक्सी में पीस करक है पूरी सरीर पर और बहुत ही प्यारे बहुत ही संदर लग रहे हैं हमारे तीनों ही लाला प्यारे लड्डू काना बहुत ही संदर संदर लग रहे हैं चंदन सेवा ले करके और मैं बड़े वाले प्यारे को भी इस प्रकार से चंदन लगा दूंगी और मैंने इनकी हातों बगरा से लगाएंगे तो अच्छे से ये चंदन लड़ु गोपाल के लग जाता है और जिल्लों को ये लगता है कि हमारे पास इतना समय नहीं है हम नहीं कर पाएंगे तो लड़ु गोपाल के सिर्फ चरणों पर आप चंदन सेवा दे सकते हैं और केदारनात के द्वार भी अक्षे तरतिया की दिन ही कुलते हैं और अक्षे तरतिया का जो दिन है वो बहुती सुब बहुती महत पूर माना जाता है इस दिन कोई भी कारे जो किये जाते हैं वो सभी पूर होते हैं जैसे घर खरीदना ग्रे प्रवेश करना बिवहा आदी और सगाई वगेरा करना या इसलिए अक्षेतरतिया के दिन जो भी दानपुन किया जाता है वो हमेसा हमारा बना रहता है। ब्रंदावन बिहारी जी के मंदिर में जो भी भक्तिजन जाते हैं वहां चंदन की लड्डू सेवा देते हैं। आप बाहर देखेंगे मार्केट में बहुत बड़े बड़े चंदन की लड्डू रखे होते हैं और बिहारी जी को उसकी सेवा दी जाती है। और देखेंगे कुछ लोगोंं का ये प्रेशन होता है कि लड्डू को पाल जो अρχ हमने के चंदन लगाया है। गया करना है तो बड्ड़त को किसी कपड़े भरके लगाया है। और उसको किसी डबी में भरके रख लीजेगा और कहीं भी आप जब जा रहे हैं सुब कारे के लिए तो उस चंदन को अपने माथे पर लगाईएगा तिलक और लड्डू को पाल को आप जैसे साम के चार वजे से पांच वजे के बीच में आप लड्डू को पाल को इसनान करा करको उनको रात्री को इत्र से मालिस करके लड्डू को पाल को सयन करा सकते हैं इत्र मालिस आप जरूर कीजिएगा देखिए मैंने यहाँ पर लड्डू को पाल को पगड़ी लगा दी है और यह बहुती लाइट वीट पगड़ी है त्योंकि मुझे लड्डू को पाल का सर के बैठे हुए हैं और आज का जो मुख्य भोग होता है वो है सत्तू सत्तू ठंडकता प्रदान करते हैं पेट के लिए बहुत अच्छे रहते हैं तो इसलिए आप लड्डू गुपाल को सत्तू का भोग अच्छे तरतिया वाले दिन जरूर लगाएगा आप सत्तू का किसी भी रूप में भोग लगा सकते हैं आप लड्डू गुपाल की सत्तू का सरवत बना सकते हैं मैंने यहाँ पर मैंगो सेक बनाया है लड्डू गुपाल के लिए और रुवापजा का सरवत बनाया है आप सिकंजी बना सकते हैं आम पन्ना बना सकते हैं नीगु पानी बना सक को यह बना सकते हैं ऐहांगे की बोट भऊमुजा को भुग लगाना है रिजय को लगव लगाना रोम लुख पाल की फिप पुजा आर्थी करेंगे लेकिन मुख्य भूग जो होता है वो सत्तु होता है सत्तु होता है और कोई भी आप फ्रूट का और तरल चीज का सरवत का इस प्रकार लड्डू को भूग लगा सकते हैं और लड्डू को पाल के लिए खाने पीने की चीज़ा उनके प बनाकर के समर्पित कर सकते हैं जैसे तुलसी हमने ले ली उसको मिक्सी में पीस कर और आप गुपी चन्दन उसमें मिला करके और थोड़ा सा गुलाब likesर मिला कर उसका लड्डू गो लड़ुगोपाल को आप समर्पित कर सकते हैं लड़ुगोपाल को चरणों पर चंदन कैसे लगाना है मैंने आपको वीडियो में ये भी दिखा दिया है और बहुत ही आसान तरीके से लड़ुगोपाल की अक्षेतरितिया वाले दिन इस प्रकार आप सेवा कर सकते हैं लेकिन रातरी में लड़ुगोपाल को चंदन सिवा ना भूलिएगा अक्षेतरितिया के दिन चांदी खरीदना बहुत सुब रहता है क्योंकि चांदी ठंडी होती है आप चाहें तो अपने लड़ुगोपाल के लिए चांदी का गिलास कोई भी चांदी की चीज लड़ुगोपा रादे